और आइए बात करते हैं बिहार की। बिहार में दरअसल शराबबंदी पर अचानक नीतीश कुमार ने कल यू टर्न ले लिया। शराबबंदी कानून लागू तो रहेगी, लेकिन कल नीतीश की cabinet ने कानून में थोड़ी सी ढील दी है। कानून में सजा के प्रावधानों में कमी की गई है। आपको बताते हैं ढील देने के बाद नियम क्या हो गए हैं। पहली बार शराब पीने पर अब जेल नहीं होगी, सिर्फ जुर्माना होगा। पहली बार शराब पीने वालों को तत्काल बेल मिल जाएगी। पहली बार पकड़े जाने पर जुर्माने के तौर पर पचास हजार नहीं तो तीन महीने की कैद का प्रावधान है। और दोबारा शराब पीते पकड़े जाने पर एक से पांच साल तक की सजा और एक लाख रुपए का जुर्माना है। शराब खरीदने और पीने पर रोक जारी रहेगी, सिर्फ शराब पीने वाला पकड़ा जाएगा। पहले परिवार में 18 साल से ज्यादा उम्र के सभी लोग पकड़े जाते थे। किसी होटल में शराब पीते पकड़े जाने पर होटल को नहीं बल्कि सिर्फ कमरे को सील किया जाएगा। कानून में ढील का फायदा उन्हें भी मिलेगा जो इस वक्त जेल में है, ऐसे मामलों में जेल में बंद है। इस मानसून सत्र में संशोधन विधेयक लाया जाएगा। लेकिन बड़ा सवाल है, दो साल के अंदर आखिर ये ढील क्यों दी गई? क्या वोटों की वजह से, वोट के लिए ये ढील नीतीश सरकार की तरफ से दी गई है?
ये है ABP News आपको रखे आगे।